नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Shiksha Academy की इस नए वीडियो में। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं घड़ी का एक बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण चैप्टर, जो कि आपको सभी परीक्षाओं में उससे संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं, जिसका नाम है घड़ी, या फिर आप इसको इंग्लिश में Clock भी बोला जाता है। दोस्तों घड़ी से बनने वाले संपूर्ण प्रश्न हम आपको इस वीडियो के माध्यम से प्रोवाइड कराएंगे। तो दोस्तों देर न करते हुए इस वीडियो को भी अपन स्टार्ट करते हैं। दोस्तों सबसे पहले यहाँ पर बात करते हैं घड़ी। दोस्तों घड़ी क्या है? दोस्तों ये घड़ी क्या है, सभी लोग आप जानते होंगे कि घड़ी क्या है और यह किस लिए यूज होती है। तो सबसे पहले यहाँ पर देख लेते हैं घड़ी से बनने वाले प्रश्न, यानी कि घड़ी से जो प्रश्न बनते हैं वह कितने टाइप से बनते हैं या फिर कितने प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं। दोस्तों सबसे पहले यहाँ पर लिख लेते हैं अपन घड़ी से बनने वाले प्रश्न। दोस्तों घड़ी से तीन प्रकार के या फिर तीन टाइप के प्रश्न पूछे जाते हैं। यह टाइप लिख लेते हैं, कौन कौन सा टाइप होते हैं। सर पहला टाइप होता है दोस्तों प्रतिबिंब, प्रतिबिंब पर दूसरा होता है दोस्तों कोण, और तीसरा होता है समय। यानी कि आप देखेंगे कि जो भी आपका एग्जाम में क्वेश्चन आएगा वो या तो प्रतिबिंब पे आधार पर रहेगा या फिर कोण के आधार पर रहेगा या फिर समय के आधार पर प्रश्न रहेगा। तो सबसे पहले हम यहाँ पर बात करते हैं कि यह प्रतिबिंब, कोण और समय, यह तीनों प्रकार के अलग-अलग क्वेश्चन होते हैं, यह अलग-अलग विधि से सॉल्व होते हैं और बहुत ही ज़्यादा समय लगता है इनको सॉल्व करने में। लेकिन हम आपको एक ऐसी ट्रिक आप अवगत कराने वाले हैं जो कि आपको जो प्रतिबिंब के जो भी सवाल आएंगे घड़ी से संबंधित, आप उसको चार से पाँच या तीन से चार सेकंड में आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले बात करते हैं प्रतिबिंब के बारे में। यहाँ पर देख लेते हैं प्रतिबिंब। दोस्तों यह इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं केवल और केवल प्रतिबिंब पर आधारित बन, बनने वाले प्रश्नों के बारे में। तो दोस्तों देख लेते हैं प्रतिबिंब पर। दोस्तों प्रतिबिंब में भी दो प्रकार होते हैं। पहला प्रकार होता है कौन सा? दर्पण प्रतिबिंब, दर्पण, और दूसरा होता है जल प्रतिबिंब। ठीक है, पहला होता है दर्पण प्रतिबिंब और दूसरा होता है जल प्रतिबिंब। जी हाँ दोस्तों, प्रतिबिंब के भी दो प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं। पहला प्रकार दर्पण और दूसरा होता है जल प्रतिबिंब। दोस्तों जल प्रतिबिंब को बोला जाता है यहाँ पर क्षैतिज, और इसको दर्पण को बोला जाता है क्या? ऊर्ध्वाधर। इसको आसानी से इसी टाइप के प्रश्न पूछे जाते हैं। ठीक है, सबसे पहले यहाँ पर सॉल्व करेंगे। सबसे पहले यहाँ पर बात करने वाले हैं दर्पण के बारे में, यहाँ पर ऊर्ध्वाधर पर दर्पण के बारे में सॉल्व करेंगे। जल प्रतिबिंब है यह, इसको बाद में सॉल्व करते हैं। सबसे पहले अपन करते हैं दर्पण प्रतिबिंब पर आधारित प्रश्नों के बारे में। ठीक है दोस्तों, सबसे पहले यहाँ पर देख लेते हैं कि पहला प्रश्न यदि आपको दिया है यदि सामान्य घड़ी में आठ बज के पचास मिनट का समय है समय है तो यह दर्पण प्रतिबिंब में क्या समय होगा? दर्पण प्रतिबिंब में क्या समय होगा? क्वेश्चन आपका यह रहा, ठीक है। यदि सामान्य घड़ी में आठ बज के पचास मिनट का समय है तो दर्पण प्रतिबिंब में क्या समय होगा? क्वेश्चन ए रहा। आप इसको सॉल्व करने की विधि मैं आपको बता दे रहा हूं, उसके बाद बताऊंगा शॉर्टकट ट्रिक। दोस्तों आप यहाँ पर देख लेते हैं, इसको दो घड़ी बनाएंगे। सबसे पहले यहाँ पर देखेंगे और एक इसको दोस्तों यदि दर्पण प्रतिबिंब रहे तो इसका आइकॉन इस टाइप से बनता है, यानी कि यह इस टाइप से शो की जाती है। दोस्तों एक घड़ी होती है, यहाँ पर भी बना लेते हैं, जहाँ पर इसको बारह छः तीन और नौ, बारह छः तीन और नौ, यह दोस्तों सात का, आठ का, यह चार का, पाँच का, एक का, दो का, यह दस और ग्यारह का रहा। इसके बाद यहाँ पर ऐसे इस टाइप बना लेते हैं, सेम टू सेम घड़ी यहाँ पर बनाई जाती है, ठीक है। अब इसको हम सॉल्व करने करने जा रहे हैं तो दोस्तों यहाँ पर कितना समय दिया है, आठ बज के पचास मिनट। दोस्तों सबसे पहले यहाँ पर आठ बज के पचास मिनट बनाएंगे तो दोस्तों आठ का तो ये रहा, तो यह थोड़ा नौ के करीब पहुंच जाएगा, ठीक है, नौ के करीब पहुंच जाएगा, तो यह आठ बज जाएगा और पचास मिनट अपन होने वाले हैं कहाँ पर, ठीक है, पचास मिनट यहाँ पर होने वाले हैं। मैं अलग अलग कांटा बता दें दोस्तों, यह जो है यह मिनट का है और यह किसका है, घंटे यानी कि हावर्स का कांटा है। दोस्तों आप इसको प्रतिबिंब में कैसे सॉल्व करेंगे, कितना समय आएगा, दोस्तों देखेंगे यहाँ पर ये सिक्स का आइकॉन, दोस्तों देखेंगे यहाँ पर एक दो तीन, तीन और चार के बीच में कांटा है इसका, ठीक है, कितने के, तीन और चार के बीच में। दोस्तों आप इसको सॉल्व करेंगे तीन और चार के बीच में, दोस्तों एक दो और तीन, यह तीन का चार आता है, यानी कि जो घंटे वाला है वह तीन और चार के बीच में आएगा, ठीक है, तीन और चार के बीच में आ जाएगा। इसके बाद मिनट की बात करें तो मिनट का कितने ऊपर है आपको दिया हुआ है, मिनट का कितने, तो ये गिनेंगे एक दो तीन चार पाँच, यानी कि पांचवें नंबर पर है। तो आप इसको इस टाइप से गिनेंगे यहाँ पर एक दो तीन चार पाँच, ठीक है, पाँच के ऊपर है कितने, एक दो तीन चार पाँच, इससे गिनेंगे एक दो तीन चार पाँच, एक दो तीन चार पाँच, यहाँ पर आएगा दोस्तों। यह यहाँ पर कुछ है नहीं है, इसलिए यह तीन का बीच का है दोस्तों। यह छः छः एक हो जाएगा, पाँच दो हो जाएगा, चार तीन हो जाएगा, और यह तीन है, यह हो जाएगा पाँच, ठीक है। अब सॉरी दोस्तों, यह जो चार है यह तीन हो जाएगा, तीन नंबर, और यह चौथा नंबर हो जाएगा, यह दो है, यह पांचवा नंबर हो जाएगा। तो देखेंगे यह पांचवें नंबर पे, तो यह मिनट का सुई यहाँ पर पांचवें नंबर पे हो जाएगा। तो इसको मैं समय जो आपको दिखा रहा है यह समय हो जाएगा तीन बज के दस मिनट। कितना? तीन बज के दस मिनट का समय हो जाएगा। आप इसको इस टाइप से सॉल्व कर सकते हैं। कितना? तीन बज के दस मिनट। यदि प्रश्न दिया है यदि समा सामान्य घड़ी में आठ बज के पचास मिनट का समय दिया है तो दर्पण प्रतिबिंब में इसका क्या समय दर्शाया जाएगा, यहाँ पर क्या समय दिखाई देगा? तो आप इसको सॉल्व करके आंसर दे सकते हैं तीन बज के दस मिनट अपन को यहाँ पर दिखाई देगा। देखिए यह रही सामान्य घड़ी और यह रही जो कि दर्पण है, यानी कि दर्पण प्रतिबिंब है। ठीक है, आप इसको इस टाइप से सॉल्व कर सकते हैं, या फिर हम Short trick के माध्यम से सॉल्व करना चाहते हैं तो उसके माध्यम से मैं आपको अब ट्रिक के माध्यम से बता दे रहा हूँ कैसे सॉल्व करते हैं। ठीक है, इसको पहले मैं साफ कर दे रहा हूँ। ठीक है, अपना समय क्या दिया हुआ था प्रश्न में? आठ बज के पचास मिनट। ठीक है, आठ बज के पचास मिनट दिया था दोस्तों। करना सब आंसर कितना आया था इसका? तीन बज के दस मिनट इसका आंसर आया था। ठीक है, इसको सॉल्व कैसे करते हैं? तो या तो आप इसको डायरेक्ट जिस विधि से मैंने बताया उस विधि से सॉल्व करें, लेकिन उस विधि में आपको ज़्यादा टाइम लग जाएगा। और Short trick आपको क्या है, इसको केवल ग्यारह साठ से माइनस कर देना है। आठ पचास को किससे? ग्यारह साठ से माइनस कर देना है, यानी कि साठ में से पचास जाएंगे तो आपको यहाँ पर दस बचेंगे, और जो ग्यारह में से आठ जाएंगे तो कितना बचेगा दोस्तों? तीन बचेगा, यानी कि इसका आंसर आ जाएगा तीन बज के दस मिनट। है ना ये मजेदार ट्रिक? देखिए आप ओनली दो सेकंड में इसको सॉल्व कर सकते हैं। चलिए दूसरा प्रश्न यहाँ पर यहाँ पर सॉल्व कर लेते हैं। यह दिया है चार बज के बीस मिनट, इसको क्या करना है? ग्यारह साठ से माइनस करना है। तो आप देखेंगे यहाँ पर साठ में से बीस जाएंगे तो यह दोस्तों चालीस बचेंगे, और ग्यारह में से चार जाएंगे तो कितना बचेगा? नहीं बताइए आप कितना बचेगा। आप इसको आसानी से सॉल्व कर सकते हैं, कितना? सात। ठीक है, सात बचेगा, यानी कि इसका आंसर आ जाएगा सात बज के चालीस मिनट। आप इसको बहुत ही जल्दी आसान तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। दोस्तों यह भी दिया और मैं आपको आगे सॉल्व करके बता दे रहा हूँ। यदि सामान्य घड़ी में यहाँ पर लिख दे रहा हूँ, सामान्य में कितना समय है? दो बज के तीस मिनट, तो दर्पण में कितना समय होगा? दर्पण का समय निकालना है तो दोस्तों ग्यारह साठ से माइनस कर देना है। तो दोस्तों यह हो जाएगी तीस और यह हो जाएगी नौ। ठीक है, नौ बज के तीस मिनट दर्पण में आपको समय दिखाई देगा। यदि सामान्य घड़ी में ढाई बजे हैं तो दर्पण में आपको दिखाई देगा नौ बज के तीस मिनट, यानी कि साढ़े नौ। ठीक है दोस्तों, यह रहा जो कंसेप्ट है, यह था दर्पण प्रतिबिंब में। यहाँ पर आप इसको बोल सकते हैं ऊर्ध्वाधर दर्पण। इसलिए इसके बाद बात करते हैं दोस्तों जल प्रतिबिंब के बारे में। दोस्तों जल प्रतिबिंब है वो बहुत ही ज़्यादा डिफिकल्ट है, यदि आपने एक बार समझ लिया तो आप आसानी से उसको सॉल्व कर सकते हैं दोस्तों, ठीक है। यह थोड़ा इजी था और लेकिन जल प्रतिबिंब है वो थोड़ा सा डिफिकल्ट है, इसके इसलिए उसको मैं बाद में सॉल्व कराने वाला हूँ, यानी कि इसके बाद में। तो आप सबसे पहले बात करते हैं क्या यहाँ पर पहले प्रति यानी कि दर्पण प्रतिबिंब होगा, इसके बाद बात करते हैं जल प्रतिबिंब यानी कि वाटर इमेज, ठीक है। यह दोनों, यह रहा जल प्रतिबिंब, इसको कैसे सॉल्व करते हैं। सबसे पहले दोस्तों हम बात करते हैं, उसको बता दे रहा हूं जो कि दर्पण प्रतिबिंब का आइकॉन कैसे बनता था, इस टाइप से सॉल्व किया जाता था। लेकिन जो जल प्रतिबिंब का है भाई किसका, ये दोस्तों दर्पण प्रतिबिंब लिख दे रहा हूं यहाँ पर, ठीक है। और जो जल है यह जल का बनता दोस्तों, एक घड़ी यहाँ पर रहेगी और इसके नीचे इस टाइप से, इस टाइप से सॉल्व किया जाता है, ठीक है। ये घड़ी नीचे बनती है, आजू बाजू बनती है और यह नीचे और ऊपर बनती है। यहाँ पर बारह तीन नौ और छः, यह बारह तीन छः और नौ, हम इसको सॉल्व करेंगे दोस्तों, ठीक है। इसके, इसको मैं बता दे रहा हूँ। देखिए दोस्तों मेरी भाषा पर मत जाएगा, मैं बहुत ही इजीली भाषा से आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, जो ताकि आपको इस भाषा से आपको आसानी से मिल जाएगा। मैं ज़्यादा हाई या फिर प्रोफेशनल भाषा यूज नहीं कर रहा हूँ, मैं सामान्य तरीके से बात कर रहा हूँ आप लोगों से, क्योंकि आपको सभी को सामान्य भाषा बहुत जल्दी आ जाती है, यानी कि समझ में भी बहुत जल्दी आ जाती है। दोस्तों यह अपन देख लेते हैं क्वेश्चन किस टाइप से आते हैं। यदि आपको यहाँ पर रहा जैसे सॉल्व करते हैं, सबसे पहले यदि सामान्य घड़ी में, यदि सामान्य सामान्य घड़ी में सात बज के बीस मिनट का समय है तो यह जल प्रतिबिंब में क्या समय दर्शाएगी या जल प्रतिबिंब में क्या समय शो होगा, तो आप इसको कैसे सॉल्व करेंगे मैं आपको मैं बता दे रहा हूं। तो दोस्तों इसको कितना सात बज के बीस मिनट है दोस्तों, इसको पहले सात बज के बीस मिनट कर लेते हैं। यहाँ पर यह हो जाएगा दोस्तों सात आठ, ठीक है, यह पाँच और यह चार दो एक, ठीक है, और यहाँ पर ग्यारह दस और जो नौ दिया हुआ है इस टाइप से दस ग्यारह एक और दो, यह हो जाएगा चार पाँच छः दिया है सात और आठ, ठीक है।
समय कितना दिया है, सात बज के बीस मिनट, यानी कि यहाँ पर देखेंगे सात से थोड़ा ऊपर चला जाएगा, सात बज के बीस मिनट, यानी कि यह कांटा आ जाएगा किस पे, यह दोस्तों मिनट वाला कांटा है, यह घंटे वाला कांटा है, ठीक है, यह मिनट वाला है, यह घंटे वाला है। तो यह सात बज के बीस मिनट आप आंसर दिया हुआ है। तो इसको आप कैसे सॉल्व करेंगे देख लेते हैं। इसको सॉल्व करेंगे, यह दिया है कितना, एक और दो, दो से थोड़ा ऊपर दिया हुआ है, ठीक है, दो से, तो आप इसको सॉल्व करेंगे यहाँ से एक और दो। देखिए जो जल प्रतिबिंब में मैंने बताया था वो कहाँ से काउंट कर रहे थे अपन, यहाँ से काउंट करते थे, लेकिन जो जल प्रतिबिंब होता है वह बारह से काउंट होता है, इस टाइप से काउंट होता है। यहाँ से आप सॉल्व कर सकते हैं। देखिए ये आप इसको कैसे सॉल्व करेंगे, बारह दो यानी कि एक दो एक दो, यानी कि यह दस और ग्यारह के बीच में रहेगा, कितने, ग्यारह, दस और ग्यारह के बीच में रहेगा घंटे का कांटा। इसके बाद यह कहाँ पर हो जाएगा, एक दो तीन, यानी कि एक दो तीन, ठीक है, एक दो तीन और एक दो तीन। दोस्तों यह हो जाएगा दस बज के दस मिनट का समय हो जाएगा। कितना, दस बज के दस मिनट का समय हो जाएगा। कितना हो जाएगा दोस्तों, दस बज के दस मिनट। देखिए दोस्तों इसको सॉल्व करने में ये बहुत ज़्यादा आपको डिफिकल्ट लग रहा होगा कि इसको किस टाइप से सॉल्व करें, लेकिन आप इसको बहुत ही सावधानी पूर्वक ध्यान करेंगे। मैंने आपको उसमें बताया था कि उसको सॉल्व करेंगे तो अपन यहाँ से काउंट करेंगे एक दो तीन चार, लेकिन इसमें उल्टा होता है, अपन को इसमें बारह से काउंट करने होते हैं, ठीक है। कि इसका आंसर कितना आया, दस बज के दस मिनट। चलिए आप जान लेते हैं इसकी Short trick क्या होती है। दोस्तों Short trick इसमें होती है, इसको जो सात बीस है इसको आपको क्या करना है, ठीक है। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर मैं कुछ दो लाइन है मैं आपको वो लिखवा दे रहा हूं। जैसे ही समय दिया है सात बज के बीस मिनट का दिया है दोस्तों, इसको माइनस करना होता है सात बज के तीस मिनट से माइनस करना होता है, ठीक है। यदि आप इसको देखेंगे सात बज के तीस मिनट माइनस करेंगे तो सबसे यह इसको सॉल्व कैसे करेंगे, साठ, ठीक है, ऐसा इसको नहीं करना है दोस्तों, इनका योग करना है। यहाँ पर इनको दोनों का योग करना है, यानी कि तीस और कितना हो जाएगा पचास, पचास हो जाएगा दोस्तों। पचास को करना है किसमें से, साठ में से माइनस, साठ में से पचास जाएंगे तो कितना, दस बचेगा, ठीक है, साठ में से पचास जाएंगे तो दस बचेगा। और यहाँ पर दोस्तों यह हो जाएगा चौदह। दोस्तों चौदह को अपन माइनस करना पड़ेगा कितने में से, चौबीस में से, तो यह दोस्तों दस बचेगा।
ठीक है, इसको इस टाइप से सॉल्व कर सकते हैं। थोड़ा सा आपको डिफिकल्ट लगेगा, लेकिन आप एक बार इसका कंसेप्ट समझ जाएंगे तो आप इसको आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। मैं आपको दो लाइनें यहाँ पर लिखवा दे रहा हूँ। पहला क्या है, यदि घंटों का योग 12 से ज़्यादा हो जाए हो जाए तो उसे 24 से घटाएंगे, 24 से घटाएंगे। और यदि बार और यदि 12 से कितना, यदि 12 से कम रहा तो उसको 12 से घटाएंगे। ठीक है, जैसे कि यहाँ पे यहाँ पर देखेंगे सात और सात चौदह, यानी कि 12 से ज़्यादा हो गया तो 24 से घटाएंगे। यदि 12 से कम होता है, यानी कि अब दूसरा सोल्व कर लेते हैं, यहाँ पर पाँच बज के चालीस मिनट का समय दिया हुआ है। ठीक है, सॉरी पच्चीस मिनट यहाँ पे कर दे रहा हूँ। इसको घटाना किससे है, सात बज के तीस से, यानी इसको इसमें से घटाना है। सब सॉल्व करेंगे साठ मिनट से, यानी कि इसको पहले जोड़ेंगे दोनों को, पच्चीस और तीस और पच्चीस को जोड़ेंगे, इनको दोनों को ऐड करेंगे तो कितना आएगा पचपन, यानी कि साठ में से पचपन जाएंगे दोस्तों, बच जाएंगे पाँच। और यह दोस्तों इनको दोनों को जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा बारह, तो बारह में से बारह जाएंगे तो दोस्तों कितना डबल जीरो हो जाएगा। ठीक है, डबल जीरो हो जाएगा, यानी कि आप इसको सॉल्व करेंगे तो कितना, इसको बारह बज के पाँच मिनट इसको सॉल्व कर सकते हैं। इसका आंसर आएगा बारह बज के पाँच मिनट। इस टाइप से इसको सॉल्व किया जाता है। और दोस्तों एक लाइन और मैं आपको बता दे रहा हूँ, यदि यदि मिनटों का योग, यदि मिनटों का योग जो होता है वह साठ से अधिक हो, साठ से अधिक, ठीक है, साठ से अधिक हो तो 120 से माइनस घटाया जाता है, और 60 से कम होता है तो 60 से ही घटाया जाता है। जैसे हमने आपको बताया, यहाँ पर देख लेते हैं 30 और 20 50 होता है, यह तो यह 60 से कम है तो इसको 60 से घटा के 10 मिनट कर दिए। और यहाँ पे है दोस्तों 30 और 25 55, तो 60 में से 55 घटाए। यदि आप यहाँ पर देखेंगे कि दूसरा मैं बता दे रहा हूँ, यदि सात बज के चालीस मिनट का समय दिया हुआ है इसको सॉल्व करना है। तो दोस्तों यह सात तीस से माइनस करना है इसको, ठीक है, सात तीस, ये देखेंगे यहाँ पे तीस और चालीस सत्तर हो जाता है। तो दोस्तों यह सत्तर प्लस हो जाता है, तो यह साठ से ज़्यादा या क्रॉस हो जाता है, तो आप इसको एक सौ बीस से घटाएंगे, ठीक है, तो यह हो जाएगा पचास मिनट। और आप यह दोस्तों सात और सात चौदह हो गया, तो चौदह को कितने से घटाएंगे, चौबीस से, यानी कि यह बारह से ज़्यादा हो जाता है तो इसको चौबीस से घटाया जाएगा, तो यानी कि यह हो जाएगा दस बज के पचास मिनट। दोस्तों आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा एक या दो बार जरूर देखिएगा, क्योंकि आपको जो दो लाइन यहाँ पर है, यहाँ पे यह ज़्यादा यदि अच्छे से आपका कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा तो आपको आसानी से ये दोनों प्रतिबिंब या जल प्रतिबिंब और दर्पण प्रतिबिंब के सॉल्व आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले नेक्स्ट पार्ट में, जब तक के लिए दोस्तों बाय।